नमस्ते बच्चों, आज हम पढ़ेंगे पाठ परीक्षा। परीक्षा का मतलब पता है ना बच्चों आपको? परीक्षा का मतलब है जांच, चाहे वो किसी की भी हो, चाहे अध्यापक बच्चों की परीक्षा ले, चाहे माता-पिता अपने बच्चों की परीक्षा ले, या गुरुजी जो है वो अपने शिष्यों की परीक्षा ले। अब यहाँ किस परीक्षा की बात की जा रही है बच्चों? यहाँ बात की जा रही है भारतवर्ष के एक बहुत ही दयालु, दानशील और न्यायप्रिय राजाओं में से एक राजा शिवी की। इनकी दयालुता और न्यायप्रियता का चर्चा पूरे विश्व में था। इन्होंने एक बार कबूतर की रक्षा के लिए अपना शरीर तक न्यौछावर कर दिया था। इसी कारण इनका नाम भारत की गौरव गाथा में बहुत ही सम्मान के साथ लिया जाता है। अब वो परीक्षा क्या थी, आइए पढ़ते हैं। ऐसा माना जाता है कि राजा शिवी राम के पूर्वज थे। पूर्वज का मतलब है बच्चों, यहाँ पर जो गहरे लाल अक्षरों में शब्द है, पूर्वज का मतलब है हमारे पहले वाले जो पीढ़ी थी उसे हम पूर्वज कहते हैं। जैसे आपके पिताजी, आपके पिताजी के पिताजी, फिर उनके पिताजी, फिर उनके पिताजी, दादाजी के दादाजी, तो वो हमारे पूर्वज हैं। वे बड़े दयालु और न्यायप्रिय राजा थे। वे अपने राज्य के जानवरों तक की सुरक्षा का पूरा ध्यान रखते थे। एक बार वे अपने दरबार में बैठे हुए थे। उसी समय एक कबूतर एक बाज से बचने के लिए सुरक्षित जगह ढूंढता हुआ वहां पर अंदर आया और राजा की गोद में गिर पड़ा। मतलब दरबार लगा हुआ था, सभी दरबारी बैठे थे, राजा भी बैठे थे। अचानक एक कबूतर उनकी गोद में आकर गिर पड़ा। कबूतर ने मनुष्य की आवाज में डर से कांपते हुए कहा, हे राजन, इस बाज से मेरी रक्षा कीजिए, यह मुझे अपना भोजन बनाना चाहता है। डर से कांपते हुए उस कबूतर पर राजा ने प्यार से हाथ फेरा। तभी उड़ता हुआ एक बाज भी वहां पहुंच गया। बाज ने मनुष्य की आवाज में कहा, राजन, इस कबूतर को छोड़ दीजिए, यह मेरा भोजन है। ये सुनकर के राजा दोनों पक्षियों को इस प्रकार मनुष्य की भाषा में बोलता सुनकर आश्चर्यचकित हुए। दोनों की बातें सुनकर वे सोच में पड़ गए कि आखिर क्या किया जाए। अब क्या था, कबूतर भी मनुष्य की आवाज में बोल रहा था और जो बाज उसका पीछा कर रहा था वो भी मनुष्य की आवाज में बोल रहा था। एक बोल रहा था मेरी जान बचाओ और एक बोल रहा था कि ये मेरा भोजन है, इसे मुझे समर्पित कर दो, मुझे दे दो, मैं इसकी तलाश में ढूंढता ढूंढता यहाँ तक पहुंचा हूँ। अब राजा क्या करे, उनकी समझ में नहीं आ रहा था। यह बिल्कुल सही नहीं होगा कि अपनी शरण में आए हुए उस कबूतर को बाज का भोजन बनने दे। अब जो हमारे यहाँ पर रक्षा अपनी करने आया है, जो हमारी शरण में आया है बच्चों, उसको कहते हैं शरणागत। और हमारे भारतवर्ष में प्रत्येक व्यक्ति का धर्म है कि जो शरण में आया है उसकी रक्षा करना हमारा कर्तव्य होता है। तो वो तो राजा थे, वो उसे कैसे भोजन बनने देते? तो इसलिए राजा ने बाज से कहा, हे बाज, तुम एक बैल जितना मांस चाहो तो ले लो, लेकिन इस कबूतर को छोड़ दो। मतलब कि इस कबूतर से तुम्हारा क्या पेट भरेगा, ये तो छोटा सा है, तो मैं तुम्हें एक पूरे बैल जितना मांस देता हूँ। क्योंकि बच्चों बाज जो है वो मांसाहारी पक्षी है ना, तो उसने कहा कि तुम उसका पूरे बैल का मांस ले लो, लेकिन इस कबूतर को छोड़ दो।
बाज संतुष्ट नहीं हुआ। संतुष्ट नहीं हुआ मतलब वो उसे सेटिस्फेक्शन नहीं हुआ कि नहीं नहीं, मुझे तो ये कबूतर ही चाहिए, मुझे इस कबूतर के मांस के अलावा और किसी का मांस नहीं चाहिए। बाज ने जवाब दिया। अलावा मतलब अतिरिक्त, मुझे इस पक्षी के अतिरिक्त और किसी का मांस नहीं खाना, मुझे तो ये कबूतर ही चाहिए। यह मुझे भगवान ने दिया है, इसलिए हे राजन इस कबूतर को मुझे दे दीजिए। अब वो बैल लेने को भी राजी नहीं। क्या कह रहा है बाज कि ये जो कबूतर था ये मुझे भगवान ने दिया था, मैं तो इसी का मांस खाऊंगा, अब मुझे बैल नहीं चाहिए। राजा बड़े आश्चर्यचकित हुए। तब राजा ने एक बार फिर कोशिश की। आखिरकार राजा ने कहा, हे बाज, तुम इस कबूतर को छोड़कर किसी का भी मांस ले लो, यह कबूतर लेकिन तुम्हें हरगिज नहीं मिल सकता। हरगिज नहीं मिल सकता मतलब बिल्कुल नहीं मिल सकता, मैं इसे बिल्कुल तुम्हें नहीं दूंगा, तुम इसके अलावा किसी और का मांस मांग लो। तब बाज ने कहा, मुझे यही कबूतर चाहिए, अगर आप इसे नहीं देना चाहते तो मुझे इस कबूतर के वजन के बराबर आपके शरीर का मांस चाहिए। मतलब अब उसने बड़ी अजीब सी शर्त रख दी कि अगर आप ये कबूतर मुझे नहीं देना चाहते तो ऐसा करो कि इस कबूतर का जितना वजन है, जितना वेट है, जितना ये भारी है कबूतर, इसके बराबर आप मुझे अपना मांस काट कर दे दीजिए। अब कभी ऐसा हो सकता है क्या बच्चों कि कोई व्यक्ति अपने शरीर का अंग काट कर एक कबूतर के लिए दे दे? लेकिन राजा शिवी जो थे वो सहमत हो गए। सहमत हो गए मतलब राजी हो गए, तैयार हो गए। और फिर तराजू के पलड़े पर कबूतर को बिठा दिया और दूसरे पलड़े पर राजा ने अपने शरीर का मांस काट कर रखा। आप कल्पना कर सकते हैं कि हमारे हिंदुस्तान में कोई एक ऐसा राजा भी हुआ होगा जिसने कबूतर के बदले अपने शरीर के अंग काट कर दे दिए। लेकिन बच्चों ऐसा हुआ था। एक पलड़े में कबूतर बैठ गया, एक पलड़े में राजा शिवी अपने शरीर का मांस काट कर रखते चले गए। उन्होंने देखा कि कबूतर का पलड़ा भारी है तो उन्होंने और मांस काटकर पलड़े में रखा, लेकिन तब भी कबूतर का पलड़ा भारी था। राजा और मांस डालते गए, लेकिन पलड़े के वजन में कोई अंतर नहीं आया। आखिर राजा ने अपना पूरा शरीर जो था वो पलड़े पर रख दिया। मतलब कबूतर का वजन कम होने का नाम ही नहीं ले रहा था। जितना मांस वो अपना काट कर उस पर रखते जाते, कबूतर और भारी होता जाता। फिर अंत में राजा ने क्या किया? अंत में राजा खुद ही पूरे के पूरे पलड़े पर बैठ गए। तभी बाज जो था वो अंतर्ध्यान हो गया। अंतर्धान हो गया मतलब गायब हो गया, दिखाई नहीं देने लगा, वहां से एकदम चला गया। राजा ने आश्चर्य से कबूतर से पूछा। अब राजा आश्चर्यचकित हो गए कि ये क्या हुआ, जब मैं पलड़े पर बैठ गया कबूतर के मांस के बराबर तो बाज गायब हो गया। तो राजा बहुत आश्चर्यचकित हुए, बहुत उनको अचरज हुआ। उन्होंने कबूतर से पूछा, कृपया मुझे बताइए कि आप दोनों कौन हैं? तब कबूतर ने राजा को बताया, हे राजन, वह बाज जो थे वो राजा इंद्र थे, मैं अग्नि हूँ। हमने आपकी दयालुता और न्यायप्रियता की परीक्षा लेने के लिए यह रूप धारण किया था। फिर क्या था, तुरंत ही राजा के सभी घाव भर गए, वे पुनः अपने सुंदर रूप में आ गए। कबूतर उड़ गया और राजा प्रसन्न थे कि वे इस परीक्षा में खरे उतरे। यानी कि देवताओं के राजा जो इंद्र थे वो राजा शिवी की परीक्षा लेना चाहते थे कि लोग कहते हैं कि राजा बहुत दयालु है, बहुत न्यायप्रिय है, तो चलो देखते हैं कि कितना दयालु है। लेकिन वास्तव में बच्चों, राजा शिवी ने साबित कर दिया कि अगर कोई छोटा सा छोटा प्राणी भी उनके पास शरण मांगने आता है या उनकी शरण में आता है तो वो उसे खाली हाथ नहीं भेजते थे। और आज भी हम अपने बहुत से निबंधों में, बहुत से उदाहरणों में राजा शिवी का नाम लेते हैं कि उनके जैसा दयालु और न्यायप्रिय राजा हमारे हिंदुस्तान में और कहीं नहीं हुआ। हमारे हिंदुस्तान में ही क्यों, पूरे विश्व में ऐसा राजा कभी नहीं हुआ। तो इस पाठ से हमें क्या सीखने को मिला कि हमें सभी प्राणियों पर दया करनी चाहिए और जैसी हमारी कथनी है वैसी ही हमारी करनी भी होनी चाहिए।